GS Cracker और Lakshya IAS चैनल में सारे मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। और हम देख रहे हैं कि रॉकी, एमटीएस, कंचन वर्मा, दिलीप चतुर्वेदी, अशोक, प्रीति, सत्येंद्र शुक्ला, संगीता, अनिल, कुलदीप, रिया यादव, आशीष श्रीवास्तव, पूजा मिश्रा, सारे लोग आ चुके हैं। और क्लास हम लोग अपनी स्टार्ट करें उसके पहले हम एक बार जरूर पूछना चाहेंगे कि मेरी आवाज आपको बहुत अच्छे से आ रही है कि नहीं। आवाज एक बार मेरी क्लियर कर दीजिए कि आपको आ रही है कि नहीं। और एक बार और एक बार पूछेंगे हम आपसे कि कल की जो जो है मीटिंग थी जिसमें हमने माननीय अध्यक्ष जी को बुलाया था, आपके अध्यक्ष जी को जो सचिवालय संघ के अध्यक्ष जी हैं, उनकी जो वार्तालाप थी वो कैसी रही, मजा आया? ठीक है। और वो वास्तव में आए थे, वास्तव में सामने बैठ करके बात कर रहे थे। हमको ये लगता है कि ये सब ऐसे ही सपना है, ठीक है। तो ठीक है, कुछ लोग कह रहे थे कि बहुत टाइम है, फालतू बैठे हुए हैं। <laughs> तो अब उनको लगता है कि सर टाइम दे रहे हैं तो फालतू है। कुछ ऐसे भी लोग हैं, देख लीजिए कितने महानुभाव हैं। खैर कोई नहीं, जो हमें करना है वो हम करते रहेंगे, जिसको बोलना है वो बोलता रहेगा। और उसमें हमें हमारे स्टूडेंट को जो फ़ायदा होगा, जो उनके मोटिवेशन के लिए हमें करना है वो हम करेंगे, ठीक है ना। और बाकी जिसको नहीं मज़ा आएगा वो उनके मज़े के लिए तो हम बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं ना। तो हम लोग आज अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे और आज हमारा जो जो कॉन्टिनेंट है वो है ओशिनिया। बहुत अच्छा लगा, मज़ा आ गया, ओके, है ना। चलिए, तो संदीप जी, सत्येंद्र शुक्ला जी, संदीप जी, आज हम लोग फिर एक कॉन्टिनेंट को लेकर के आए हैं और उस कॉन्टिनेंट को पूरा का पूरा समझेंगे और आज ही याद कर लेंगे, ठीक है ना। सबसे मेन जो हमारा उद्देश्य होता है आपको क्लास कराएं और आपको क्लास कराने के दौरान ही सारी चीजें याद हो जाएं, ठीक है ना। ऐसा मेरा मानना होता है। तो मुझे लगता है कि ये चीजें आपको भी पसंद आती होंगी कि आप उस क्लास को देखें, सुने, समझें और याद कर लें, ठीक है ना। तो हम लोग कटवा नमस्कार करते हुए अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे। और सारे मित्रों का हमें पता है कि जो इस चीज को, इस गरिमा को समझते हैं वो कहेंगे अच्छा है, और जिनको लगता है कि सर तो बस, है ना, कुछ लोग तो कुछ भी डाल दो तो उनको एक ही चीज लगती है कि सर कोर्स बेचने आ गए। अब भैया कहीं ना कहीं से तो कुछ मतलब मशीनरी चलती है ना, तो कुछ ना कुछ तो वो चाहिए ना बैकअप। तो खैर आपके लिए बैकअप की जरूरत नहीं है। आज आपके लिए हम लेके आए हैं आज सातवां महाद्वीप, ठीक है ना। पहले छठा कर लेते हैं फिर सातवां करेंगे, ठीक है ना। टोटल आपके पास में सात महाद्वीप थे, और आठ हैं। सात महाद्वीप थे, एक आपके पास में एशिया कॉन्टिनेंट था, एक अफ्रीका था, दूसरा तीसरा जो है यूरोप था, चौथा नॉर्थ अमेरिका और पांचवा साउथ अमेरिका, ठीक है ना। छठा आपके पास में ऑस्ट्रेलिया या ओशिनिया था, इसको ऑस्ट्रेलिया एंड ओशिनिया लिखा हुआ है तो इसको ओशिनिया कहेंगे। और ओशिनिया में ऑस्ट्रेलिया जैसे और कई देश आते हैं, उनको भी हम लोग अभी काउंट करेंगे और देखेंगे। तो ये आपने तीन और ये दो पांच आपने महाद्वीप पढ़ लिए थे और मुझे लगता है कि बहुत अच्छे से आपको समझ में भी आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो अपनी जो है जो नोटबुक है जो आपने मैपिंग की है उस मैप को फिर उठाइएगा और एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है ना। उससे संबंधित क्वेश्चन आपके गलत नहीं होंगे। लाली जी सर इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार कि आपने उनको बुलाया और हम लोगों से बात करवा कराने का अवसर मिला। बात कर लो, ऐसे नहीं बात कर पाओगे, ठीक है ना, टाइम ही नहीं है। ठीक है, चलिए ठीक है। आप लोग जितने लोग भी कह रहे हैं सर बहुत अच्छा सेशन था, तो आप निश्चिंत रहिए कि इस तरह के सेशन लगातार हम आपके बीच कराते ही हैं और कराते रहेंगे कि आपका किसी प्रकार से मोटिवेशन मिलता रहे आपको और आप अपनी तैयारी को और तेजी और धार देते रहें, ठीक है ना। क्योंकि देखिए मैं बता रहा हूं ये मन से पढ़ाई होती है ना, दिमाग से होती है। अगर दिमाग आपका फ्रेश है, दिमाग आपका सोचता रहता है अरे सर और अभी और करना है, अभी और पढ़ना है, तो आप सफल हो जाएंगे। और जिस दिन आपका मन टूट गया, जिस दिन आपका मोरल डाउन हो गया, जिस दिन आपके सपने जो है कमजोर हो गए, उस दिन आप कमजोर हो जाएंगे और उस दिन सफलता के आप पायदान से बाहर होने लगेंगे। तो जब तक आपको आपका एग्जाम ना हो जाए, जब तक आपको सफलता ना मिल जाए, तब तक कोई ना कोई ऐसा धक्का देने वाला चाहिए, है ना। थक के आ जाते हैं, जो है नौकरी करके आते हैं, थके हारे रहते हैं, फिर भी मन नहीं करता होगा पढ़ने का। लेकिन जब लगता है अरे यार वैकेंसी आ रही है, वैकेंसी ठीक ठाक है, चलो पढ़ ही लेते हैं, सर बोल रहे हैं या ये अधिकारी बोल रहे हैं या, तो फिर आपका मन करने लगता है अरे यार अच्छी पोस्ट है, चलो मेहनत कर लेते हैं। तो इस तरह का आपको पुशअप एक चाहिए ना, कहते हो डोज चाहिए, और वो आपको मिलता रहेगा, ठीक है ना। आ, खुशबू सिंह हमारे साथ, लगता है कि खुशबू जी आज बहुत दिन बाद जुड़ी हैं, अच्छा लगा उनकी बात से कुछ जो हम गलतियां करते हैं, हाँ वही चीज को आपको सीखना है उनसे। देखिए कभी भी जिंदगी में कोई भी व्यक्ति सर्वसंपन्न सर्वगुण संपन्न या सब चीज का अनुभव अपने से नहीं कर सकता है। मतलब अनुभव अगर आपको लेना है तो कुछ अपने से सीखना है, कुछ दूसरे से सीखना है। तो वो अपना अनुभव आपको शेयर करके गए। अभी और जो लोग पहले आए थे, अंडर सेक्रेटरी आए थे, जो ज्वाइंट सेक्रेटरी आए थे, वो भी अपना अपना अनुभव शेयर किया और फिर अभी बुलाते रहेंगे। कुछ आईएएस भी आते हैं, PCS भी आते हैं, ढेर सारे हमारे फ्रेंड में, फ्रेंड सर्किल में लोग हैं जो आईएएस भी हैं, PCS भी हैं, और सचिवालय के तो पूरा का पूरा एक ग्रुप ही है सारे सीनियर ऑफिसर्स का, तो वो भी आपके बीच में आते रहेंगे। कोई बात नहीं विवेक जी, अब की बार नहीं पूछ पाए, अगली बार पूछ लीजिएगा, ठीक है ना।
ठीक है, तो हम लोग आज जो अपने कॉन्टिनेंट को स्टार्ट करेंगे वो है ओशिनिया, ठीक है ना। हम लोग इस ओशिनिया को आज पढ़ेंगे और जिस तरीके से हम लोगों ने Africa, North America, South America, Europe और एशिया को देखा, उसी तरह से हम ऑस्ट्रेलिया को भी पूरा का पूरा याद कर लेंगे। और मेरी क्या क्लास, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि क्लास मेरी वैसे ही चलेगी, आप अगर इनका रिवीजन करेंगे तो अगर एक साथ पूरे कॉन्टिनेंट हो जाते हैं, उसके बाद मैं आपसे, मैं नहीं कोई भी कहीं क्वेश्चन पूछ ले, आपका कभी आप गलत जवाब या आप ऐसा नहीं होगा कि मैं नहीं बता पाऊं, ठीक है ना। आ, संदीप यादव जी कह रहे हैं सर मैं बहुत खुशनसीब स्टूडेंट हूं जो आप जैसे टीचर से जुड़ा हूं, अब सफलता दूर नहीं। बिल्कुल बेटा, देखिए मेहनत करते रहिएगा, ठीक है ना, सफलता सौ परसेंट मिलेगी और वो मिलेगी आपकी अपनी मेहनत से। हम लोगों का तो बस ये है कि आपकी जो मेहनत है, है ना, मतलब हम लोग ऐसे हैं कि हनुमान जी को जगाते रहते हैं, हिलो काहे चुप साधी रहे बलवाना, उठो सब कर सकते हो, है ना। आपके अंदर शक्तियां हैं, बस उनको जगाने की जरूरत है। हम लोग ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं, ओशिनिया की बात करते हैं। सबसे पहले आप समझ लीजिए कि जो आप ओशिनिया पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है ना, ओशिनिया में कुछ कंट्री आते हैं, उनके सामूहिक रूप को हम ओशिनिया कहते हैं, जिसमें एक आता है ऑस्ट्रेलिया, दूसरा आता है न्यूजीलैंड, ठीक है ना। अभी देखिएगा अभी एक नया कॉन्टिनेंट भी आ गया है तो उसको हम लोग अलग से भी देख लेंगे। तीसरा आ गया है तस्मानिया, ठीक है ना, तस्मानिया। चौथा आ गया है आ, माइक्रोनेशिया, माइक्रोनेशिया। पांचवा है मोलेनेशिया और छठा है पॉलिनेशिया। समझ में आ गया ना? तो यही पढ़ना है आपको। ये क्या है? ये ओशिनिया है, ये ग्रुप है इन द्वीप समूहों का, क्योंकि आपको पता है ऑस्ट्रेलिया जो है आज है वो पैसिफिक ओशियन और हिंद महासागर के बीच में है, मतलब प्रशांत महासागर और हिंद महासागर के बीच में स्थित है। और उस महासागर को पढ़ने के लिए आपको दो समुद्रों को ध्यान रखना है और उसके बाद में ये सारे के सारे आइलैंड्स को ध्यान रखना है, सारे के सारे द्वीपों को ध्यान रखना है कि ये सारे द्वीप हैं क्या। एक ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, तस्मानिया हो गया, माइक्रोनेशिया, मोलेनेशिया, पॉलिनेशिया, ये नाम आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो याद रहेगा ना, ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, Tasmania, Micronesia, Polynesia, Melanesia, Polynesia.
ठीक है, अब इन्हीं को आपको समझना है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं जरा, यही चीज इधर लिखी हुई है, इसको ग्रुप में आपको बना करके दिखाया गया है और हम चाहेंगे कि आप इस चीज को अच्छे से समझ लें और बहुत अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। जैसा कि आपको सबसे पहले हमने बताया कि ये ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है ना, नंबर एक वो ऑस्ट्रेलिया वहां लिखा हुआ है, नंबर दो न्यूजीलैंड है, ठीक है ना। अभी न्यूजीलैंड को ये न्यू कैलेडोनिया समेत ये कुछ आइलैंड्स को मिला करके कार्बडेक और ये पूरा का पूरा भाग, इसी को हमने नया एक जो है कॉन्टिनेंट बनाया है ना, नया महाद्वीप यही है। अभी हम इसकी भी चर्चा करेंगे, इसका भी मैप आपको दिखाएंगे और ये बताएंगे कि न्यूजीलैंड के साथ में कौन-कौन से आइलैंड्स इसमें शामिल किए गए हैं जिनको सामूहिक रूप से आप जीलैंडिया कहते हैं, ठीक ना। जीलैंडिया एक ये सातवां महाद्वीप के रूप में, आठवां महाद्वीप के रूप में इसको बनाया, मतलब अभी वैज्ञानिकों ने मान्यता दी। तो इसको हम बाद में पढ़ेंगे, पहले बेसिक पहले वाला पढ़ लेते हैं, फिर अलग कॉन्सेप्ट वाला भी आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसको भी आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर आएगा ये है न्यूजीलैंड, ठीक है ना, ये है दूसरे नंबर पर न्यूजीलैंड। उसके बाद तीसरा है तस्मानिया, ठीक है ना। देखिए ये यहां पर एक द्वीप पड़ता है, इसे आप कहते हैं तस्मानिया, ये है तस्मानिया, तीन हो गए ना। उसके बाद में चौथा है माइक्रोनेशिया। अब देखिए अगर हम इस पूरे ये, क्योंकि ये जैसे ही ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी साइड में जाएंगे प्रशांत महासागर में, तो इतना ढेर सारे आइलैंड्स हैं, छोटे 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 ढेर सारे आइलैंड्स। और ये आपको देखिए जब आप 180 डिग्री देखते हैं, 180 डिग्री देशांतर जिसे आप कहते हैं आइडियल, ठीक है ना, तो आइडियल को तीन जगह से मोड़ा गया है, सात जगह से विस्थापित किया गया है। ये क्वेश्चन भी आता है। तो यहां पर ये सारे आइलैंड से ये इनके बीच से अगर वो रेखा निकलती है ना, ये 180 डिग्री, तो आपको पता है ये निर्धारण किसका करती है, इन इंटरनेशनल डेट लाइन है आइडियल। तो डेट जो है ना कंफ्यूजन हो जाती है, एक ही देश में मान लीजिए ये द्वीप समूह है, एक द्वीप इसका इधर, एक द्वीप यहां से निकल गई, अब इधर वाला कहेगा मेरे यहां एक दूसरी डेट है, इस, इस वाला कहेगा मेरे यहां दूसरी डेट है, ये कहेगा मेरे यहां संडे, ये कहेगा नहीं मेरे यहां तो मंडे है। तो अब समस्या आ जाती है। तो इसके लिए कई जगह से इस रेखा को हमने मोड़ा है, ठीक है, तो उसकी वजह से कई द्वीपों की वजह से जो मोड़ा गया है वहां से भी क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना। तो इसको भी हम देखेंगे। ये द्वीप समूह है जिसे आप कहते हैं माइक्रोनेशिया। देखिए जापान से ये ताइवान है, ठीक है ना, और इसके ऊपर पड़ता है जापान, यहां पर आपको दिखेगा नहीं, लेकिन जापान के ये रिक्यू आइलैंड्स यहां पर हैं, ये ज्वालामुखी आइलैंड्स यहां पर हैं, ठीक ना, ज्वालामुखी द्वीप।
ये वाले पड़ते हैं जापान में पड़ते हैं, ठीक है ना। ये जापान के आइलैंड्स ऊपर हैं और नीचे की तरफ ये मेरियाना आइलैंड्स, आपको पता है कि मेरियाना ट्रेंच है, आपसे पूछा जाएगा मेरियाना ट्रेंच जो सबसे गहरी गर्त है, है ना, ये कहाँ है? प्रशांत महासागर में। और प्रशांत महासागर में भी एरिया क्या है, तो आप फिलीपींस के देखेंगे पूरब में पड़ती है, अगर कभी आप क्वेश्चन बनता है। और ये पापुआ न्यू गिनी के उत्तर में पड़ती है, जापान के दक्षिण में पड़ती है। यहां पर ये सबसे गहरी गर्त यहीं पाई जाती है ना, ट्रेंच, सबसे गहरी समुद्री खाई, समुद्र के अंदर जो मैदान है, मैदान में भी बहुत अंदर जाकर के लंबी बहुत गहरी खाई होती है। सर जी सबसे बड़ा फायदा हम लोगों को यह हुआ कि सर जी ने बताया कि जो सबसे पहला रैंक लेगा उसका प्रमोशन पहले होगा और जो लास्ट रैंक लेगा उसका प्रमोशन कम से कम आठ से दस साल बाद होगा। इससे और ज्यादा मेहनत करना है, बिल्कुल करना है। पता है इसमें क्या है कि अगर आप नहीं, कुछ लोग हैं जिसमें ओ लेवल भी धारित करते हैं, अब वो सोच रहे हैं कि सर किसी तरीके से ओ लो, ओ लेवल है हमारा, बस नौकरी मिल जाए। मेहनत करो भाई, अगर आप एआरओ ही बनना है तो आपको पता है कि ro बनना का सपना छोड़ देंगे, क्योंकि ro से एआरओ में ही प्रमोशन कम से कम पांच से छह साल लग जाएगा। अभी जो पांच साल पहले एआरओ बन के आए थे वो अभी आर, मतलब एआरओ बने थे, वो अभी ro नहीं बन पाए। कम से कम पांच साल लगेगा ro, एआरओ से ro बनने में। और फिर ro में भाई आप अगर एक ही बैच के हो, एक लोग ro बन गया है ना, और एक लोग एआरओ बन गए, तो वो ro वाला उसकी गाड़ी तेज चलेगी, उसका अगला प्रमोशन एसओ में है। उसमें भी मान लीजिए 300 पोस्टें आ गई, जो पहले नंबर पर है, पहले 10 नंबर पर है, 20 नंबर पर है, उसका प्रमोशन पहले हो जाएगा, और जो 100 नंबर पर है उसको आते आते कम से कम 4 शिफ्ट गुजरनी पड़ेंगी। तो आपको पता है कि उसमें डिले होगा। अगर आप मेहनत करेंगे तो आप पहली रैंक लाएंगे, पहली रैंक लाएंगे तो वहां पर प्रमोशन जल्दी होगा। 2013 बैच के कुछ ऐसे जो है समीक्षा अधिकारी थे, उनका प्रमोशन हो चुका है, जबकि उनकी ज्वाइनिंग लगभग वही 15-16 में हुई थी, ठीक है, मतलब 6 साल के अंदर, 7 साल के अंदर प्रमोशन हो गया। लेकिन उसमें सबका थोड़ी हुआ है। <clears throat> उसमें बहुत से ऐसे समीक्षा अधिकारी 2013 बैच के ही हैं, अभी समीक्षा अधिकारी हैं, और अभी कम से कम उनको 2 से 3 साल अभी टाइम नहीं आएगा, उनका नंबर ही नहीं आएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि बहुत अच्छे से कर लेना है और अच्छे से करके आपको सिलेक्ट होना है। तो ये वाला तीसरा जो है, चौथा जो भाग है वो है माइक्रोनेशिया का, ठीक है ना। और उसके बाद में पांचवा भाग आता है जिसे आप कहते हैं मेलानेशिया, ठीक है ना। ये मोलेनेशिया मेलानेशिया दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो ये हो गया मेलानेशिया, ये हो गया माइक्रोनेशिया। अब देखिए क्रम से आपको इसको लगाना भी है, और इस माइक्रोनेशिया में कौन कौन से आइलैंड्स पड़ेंगे इनको भी थोड़ा ध्यान रखना है, और बहुत इजी आज हो जाएगा। अभी निश्चिंत रहिए, अभी तो हम मैप में बता रहे हैं, अभी ब्लैंक मैप खोलेंगे, एकदम सफा चट, कुछ नहीं लिखा होगा, और उसी में आपका दिमाग चलेगा। अगर आपने मैप अपने साथ रखा हुआ है तो ये मान के चलिए कि ये कोई बड़ी बात नहीं, अभी सारा याद हो जाएगा। उसके बाद आता है मेलानेशिया, और मेलानेशिया के बाद में आता है पॉलिनेशिया।
अब देखिए पॉलिनेशिया की बात करते हैं तो ये सारे के सारे आइलैंड्स आपको पढ़ने हैं। एक ये आइलैंड्स ग्रुप पढ़ना है, तस्मानिया पढ़ना है, न्यूजीलैंड पढ़ना है, माइक्रोनेशिया पढ़ना है, मोलेनेशिया पढ़ना है, पॉलिनेशिया पढ़ना है। अब आपको कभी कभी लगता है सर ये मोलेनेशिया, माइक्रोनेशिया ये सब क्या है? ये सब ग्रुपों का मतलब ये आइलैंड्स का समूह है, ठीक ना। ये इतने आइलैंड्स आते हैं और इनका एक सामूहिक रूप से इनका नाम दे दिया जाता है पॉलिनेशिया। और इसी सामूहिक भाग को ये कुछ इस तरह से, ये पूरा का पूरा भाग इसी को कहते हैं ओसीनिया। क्या बोलते हैं? ओसीनिया। तो ये क्लियर हो गया कि ओसीनिया में शामिल क्या क्या है। ऑस्ट्रेलिया शामिल है, न्यूजीलैंड शामिल है, तस्मानिया शामिल है, माइक्रोनेशिया, मोलेनेशिया और पॉलिनेशिया, ठीक है ना। आ, माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया और पॉलिनेशिया। अब मेलानेशिया हो मालेनेशिया दोनों एक ही चीज है, अलग अलग बुकों में अलग अलग मिलता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है ना। मार्शल द्वीप का आयरोलिंगजन, रॉकी एमटीएस, पता नहीं आप क्या लिख रहे हैं, वो अभी हम लोग देखते हैं। इसमें बहुत से आइलैंड्स आपको दिख रहे हैं और ये सारे के सारे आइलैंड्स जो महत्वपूर्ण हैं उनको आपको याद भी करना है। ऐसा नहीं है कि आपको जो है याद नहीं करना है। इसमें कुछ चीजें जो अलग से पूछी जाती है मैं आपको बता दूं। एक तो पूछा जाएगा हवाई आइलैंड्स ना, हवाई द्वीप, ये अमेरिका के पास में। और यहां पर ध्यान रखना है कि कुछ ऐसे आइलैंड्स हैं जो कि अमेरिका के पास में है, कुछ फ्रांस के पास में है, कुछ ऑस्ट्रेलिया के पास में है, कुछ न्यूजीलैंड के पास में है। इनको भी आपको देख लेना है, ठीक है ना। बहुत डीप में नहीं जाना है, लेकिन हाँ जो नॉर्मल चीजें हैं उनको आपको देख ही लेना है कि अच्छा आपसे पूछा जाएगा, अगर आपसे पूछा जाएगा समोआ, ठीक है ना, समोआ आइलैंड्स किस जो है उसमें है, ओशियन में है, किस महासागर में है, तो आपको पता होना चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया के पूरब में, अर्थात ये किस महासागर में होगा। हम समोआ की बात करते हैं, ठीक है ना, कुक आइलैंड्स की बात करते हैं, उसके बाद में जो है मांग्रेव और मार्शल आइलैंड की, मार्क्यूसेस आइलैंड्स की बात करते हैं, और टर्माडेक की बात करते हैं, टोगा की बात करते हैं, फिजी की बात करते हैं, वनुआतु की बात करते हैं, सोलोमन आइलैंड्स की बात करते हैं। अगर आपसे पूछा जाए किस महासागर में है, किस महासागर में, प्रशांत महासागर में, ठीक ना। सर पीडीएफ बाकी की क्लास की नहीं मिली है। भाई पीडीएफ आप अभी भेजे नहीं हो क्या संतोष? बच्चे पीडीएफ मांग रहे हैं और अगर नहीं भेजी है तो उनको तुरंत भेज दो, ठीक है। तो चलिए हम लोग ये आपने देख लिया और इसी के आधार पर हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये हमको याद कैसे होगा। इसमें तो सब लिखा हुआ है, है ना। अगर आप ये चाहते हैं कि सर हम यहां से याद कर लेंगे तो चलिए याद कर लेते हैं। देखिए अगर हम माइक्रोनेशिया की बात करते हैं तो माइक्रोनेशिया में आपको चार से पांच आइलैंड्स याद करना है। एक आइलैंड्स ये है जिसे आप कहते हैं मेरियाना आइलैंड्स, है ना, मेरियाना आइलैंड्स। ये है पलाऊ, ठीक है ना, ये क्या है, पलाऊ है। ये है मेरियाना, और सारे के सारे माइक्रोनेशिया में है। और ये क्या है? कोरोलिन्स आइलैंड्स, ठीक है ना। और ये क्या है? मार्शल आइलैंड्स, मार्शल द्वीप। और ये है किरिबाती, ठीक है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए माइक्रोनेशिया में कौन कौन से आइलैंड्स आते हैं तो आप बता लेंगे। माइक्रोनेशिया में चार कम से कम याद ही रखना है, मैरियाना आइलैंड्स याद रखना है, पलाऊ याद रखना है, मार्शल और किरिबाती, ये दोनों पूछे गए हैं, ठीक है ना। अभी ये तो इधर से नहीं आया है नंबर, अगर आप चाहते हैं तो कोरोलिन्स याद रखिएगा, ठीक है। ये वाले पूछे गए हैं, मार्शल आइलैंड्स और किरिबाती आपसे पूछा गया किस महासागर में, आप बता दीजिएगा। मार्शल आइलैंड्स और किरिबाती ये दोनों जो है प्रशांत महासागर में है, ऑस्ट्रेलिया या ओशिनिया में है। और सबसे बड़ी बात पूछा गया है कि माइक्रोनेशिया, मलेनासिया और पोलिनेशिया ये किस ग्रुप में आते हैं, तो बताना है ये माइक्रोनेशिया में आते हैं, ठीक है ना, प्रशांत में, ठीक। Mariana, Palau, Caroline, Marshall, Kiribati, Nauru, Micronesia, ठीक है। अब इसमें देखिए एक चीज इसमें नहीं दी हुई है, माइक जो है नौरू नहीं दिया हुआ है, ठीक है ना। अब इसके लिए नौरू का याद दिला दिया है, तो यहां पर एक नौरू अलग से लिख लीजिएगा। यहां पर एक नौरू मार्शल आइलैंड और किरिबाती के ऐसे त्रियक में, मतलब त्रिभुजाकार में यहां पर बना लीजिए, क्योंकि नौरू भी पूछा गया है। अच्छा हुआ हमारा सहयोग कर देते हैं हमारे आ, भाई अंशुल जी, तो अलग से कुछ ना कुछ पॉइंट जोड़ ही देते हैं। तो यहां पर नौरू कर दीजिएगा, ठीक है ना। बस ये चार पांच आइलैंड्स आपको याद रखने हैं, Marshall, Kiribati, Nauru, Mariana, Palau और कोरोलिन्स, ठीक। चलिए सीरियल से बताइए प्लीज, सीरियल से बता दे, मतलब याद करना है ना ये सीरियल। अब इसमें ग्रुप से पूछिए ना, ग्रुप से आइए, अब सीरियल से कैसे बताएंगे? अगर उत्तर से दक्षिण में करना है तो उसको ऐसे ही आप याद करिए, फिर उसके बाद में आप जो है ऐसे याद करके आप इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखिए ये यहां पर बिस्मार्क आइलैंड है, ठीक है ना। ये वाला भाग क्या है, यहां पर न्यू गिनी लिखा हुआ है, यहां पर न्यू गिनी लिखा हुआ है और ये पापुआ न्यू गिनी है। इसमें आधे पे कब्जा किसका है, आधे पे इंडोनेशिया का कब्जा है ये वाला भाग, और ये वाला भाग पूरा का पूरा क्या है, ये ऑस्ट्रेलिया वाले कॉन्टिनेंट में है, जिसे कहते हैं, जिसे एक नाम देते हैं, क्या देते हैं, पापुआ न्यू गिनी, ठीक है। और इधर वाले भाग को क्या कहते हैं, इस वाले भाग को जो इंडोनेशिया के पास में, इसे क्या कहते हैं, भाई मैं नाम भूल गया हूं, इंडोनेशिया के पास में ये है और इसे किस नाम से जाना जाता है, इस वाले आधे वाले भाग को। जरा मैं चाहूंगा कमेंट बॉक्स में कमेंट आना चाहिए। शशांक सिंह, किरिबाती किस देश की कैपिटल है? आइस एरियन जया, शशांक कुमार, शशांक सिंह, शिशिर शर्मा, अनिल, विवेक, कोरल सागर में है। इरियन जया, बिल्कुल चौधरी साहब सही जा रहे हैं। इरियन जया कहते हैं, ठीक है ना। सरिता सिंह पूछ, कुछ पूछ रही हैं अंशुल भैया से। इसको कहते हैं पापुआ न्यूगिनी आधा भाग और इरियन जया बोलते हैं, ठीक है ना। जो इंडोनेशिया के पास में है ये आधा वाला भाग, इसे आप कहते हैं इरियन जया, इरियन जया है ये वाला, तो इसे आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो अगर हम आपसे पूछें कि भाई अगर आपको ये बताना है कि किस आइलैंड्स में या किस ग्रुप में कौन सा आइलैंड्स आता है, कौन सा द्वीप आता है, तो ये आपको याद हो जाएगा, ठीक ना। मार्शल, अगर आपसे क्रम से पूछते हैं, Marshall, Kiribati, Solomon, Vanuatu, Fiji, Tonga, ठीक ना। और ये देखिए न्यू कैलिडोनिया और कार्माडेक, ठीक है ना, फोरफ्लॉक्स और न्यूजीलैंड। और इधर पड़ता है, नहीं लिखा हुआ है, आप लिख दीजिएगा चैथम। ये इतने आइलैंड्स जो है नए वाले, जो नया वाला आपका महाद्वीप बन रहा है उसमें शामिल हैं। इसका नाम बहुत पूछा जाता है न्यूजीलैंड के साथ में और कौन सा द्वीप समूह है जो कि नया जो महाद्वीप आपका विकसित हो रहा है, जो पाया गया है, उसे हम जो है कहते हैं कि इसको मिक्स करके इतना ये न्यू चैथम भी है, कार्माडेक भी है, न्यूजीलैंड भी है और न्यू कैलेडोनिया है। न्यू कैलेडोनिया आपसे पूछा गया है, अभी भी क्वेश्चन आ चुका है, तो इसे याद रखना है, ये नया है। और ये वैसे भाग किसका है, न्यूजीलैंड, चैथम, और ये पूरे के पूरे हवाई से लेकर के ये सारे द्वीप किसमें आते हैं, ये आते हैं पोलिनेशिया में। अब इसमें इंपॉर्टेंट वाले कौन से हैं जरा देख लीजिए। एक तो हवाई आइलैंड्स है, ठीक ना। पोलिनेशिया में कौन कौन से शामिल हैं, एक तो आपका हवाई आइलैंड्स हो गया जो उत्तर में है और अमेरिका में है, ठीक ना। तो ये आपको हवाई आइलैंड्स याद रखना है, पोलिनेशिया का एक भाग हवाई आइलैंड्स है। अब देखिए यहां पर सब नहीं याद करना है, ठीक ना। एक ये टोकेलाऊ है, ठीक ना, एक तुवालू है, तो तुवालू कई बार पूछा गया है तो तुवालू याद कर लीजिएगा। समोआ कई बार पूछा गया है, आप समोआ याद रख लीजिएगा। इनको सबको छोड़ दीजिएगा, इसको आप यहां से छोड़ दीजिए, कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। और सीधे फिर आ जाएंगे टोंगा में आ जाएंगे, ठीक ना। ये टोंगा है। फिजी देखिए, फिजी और टोंगा ये दोनों जो लाइन है ना 180 डिग्री पर है। अब 180 डिग्री का जो मुड़ाव है, जो लगातार इसको मोड़ा गया है, तो पहले तो यहां पर ऊपर जो है अलोसियन आइलैंड है, इधर पहले आपका जो साइबेरिया का पार्ट है साइबेरिया में मुड़ा और फिर अलोसियन द्वीप में मुड़ा। फिर आगे आएंगे <coughs> तो ये है फिजी, टोंगा, चैथम, ठीक है ना, ये वाले इन इन द्वीपों की वजह से कुछ इस तरह से मुड़ा, तो फिजी भी बच गया यहां पर फिजी, क्योंकि एक द्वीप यहां है और कुछ द्वीप यहां है, तो अगर बीच से निकालते तो फिजी का ये जो भाग है इसमें दो दिन हो जाते, इसलिए यहां पर इनको हटा दिया गया। वही हाल टोंगा का है, टोंगा में भी कुछ इस तरह से आइलैंड्स फैले हुए हैं, तो इससे भी निकालते तो इससे दो भाग, तो यहां से मोड़ दिया गया ऐसे, और फिर सीधे निकाला ऐसे, और यहां पर आकर के ऐसे गिरा करके फिर आगे बढ़ाया गया है। तो फिजी, टोंगा, चैथम, वैत्रिस, ये चार द्वीप आते हैं 180 डिग्री, मतलब आइडियल के भटकाव की वजह से ना, आइडियल का जो मुड़ाव है 180 डिग्री पर, इससे क्वेश्चन कहीं पूछा जाता है तो जरा नाम याद कर लीजिएगा। ऊपर में है साइबेरिया, साइबेरिया से आपकी जो आइडियल रेखा है वो मुड़ी है। उसके बाद में है अल्यूशियन द्वीप है, अलूसियन द्वीप है। उसके बाद में फिजी आएगा, ठीक है ना, फिजी, टोंगा, चैथम और वैत्रिस। ये इतने आइलैंड्स तो आपको हर हाल में याद ही रखना है, अगर नहीं याद रखेंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो मोलेनेशिया में न्यू गिनी, ठीक है, New Caledonia, Vanuatu, Fiji, Bismarck, Solomon, Santa Cruz. अरे बाप रे, इतने सब नहीं याद करना है। आज समझ में क्लास नहीं आ रही ना, आज हम लिखा वाला मैप लगा दिए हैं तो समझ में नहीं आ रही, और लोग कराते हैं तो सब समझ में आ जाता है, हमारी लिखी हुई क्लास समझ में नहीं आ रही है ना। साढ़े आठ बजे जाना है बीच बीच में। अच्छा, अंशुल भैया ने कहा कि भैया अच्छा मार्गदर्शन। चलो अब आपको नहीं समझ में आ रहा है तो अभी हम समझाने वाले तरीके पे ले चलते हैं। चलिए दूसरे मैप में चलते हैं। हमें पता है कि अगर ऐसे ही रहा तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन इतना तो पता होना चाहिए कि मे, मेलानेशिया मेलानेशिया में कम से कम सोलोमन आइलैंड, बिस्मार्क आइलैंड, ठीक है ना, और वनुआतु, फिजी और कैलिडोनिया, मतलब पांच आइलैंड्स तो याद ही कर सकते हैं ना। मेलानेशिया में पांच, इसको नहीं याद करना, इसको हटा दीजिए दिमाग से एकदम। कौन कौन से हैं? बिस्मार्क है, सोलोमन है, वनुआतु है, फिजी है, न्यू कैलिडोनिया है। लेकिन न्यू कैलिडोनिया अब इंडोनेशिया के जो नया महाद्वीप बन रहा है उसमें है। और इधर आपको क्रम से याद करना है ये, ये, ये और टोंगा और कार्माडेक, ठीक है ना, और न्यूजीलैंड है ही है। तो पांच ही आइलैंड्स आपसे पूछे जाएंगे यहां पर, और पांच ही आइलैंड्स यहां पूछे जाएंगे, पांच ही आइलैंड्स यहां पूछे जाएंगे। याद कितने करने हैं? पंद्रह, बस खत्म। वो ही याद नहीं हो रहा है, खिचड़ी हो रही ना, जल्दी बनाओ, देखा जाएगा, निपटाया जाए।
ठीक, चलिए, अच्छा कोई बात नहीं, हम कोशिश करते हैं। आपको जब तक नहीं समझ में आएगा, हमने बोला था भाई कि जब तक नहीं समझ में आएगा तब तक समझाएंगे। तो जरा चलते हैं। आ, ये देखिए, ये वाला जो भाग है पानी के अंदर है, ठीक ना, ये पानी के अंदर, ये ऊपर दिख रहा है, ये ग्रीन वाला, ये न्यूजीलैंड है, ठीक है ना, और ये सारा का सारा भाग अंदर है, बहुत गहरा नहीं है, और ये यहां तक गया है, और यही है नया महाद्वीप, ये वाला पूरा का पूरा भाग, ठीक ना, ये जिलेंडिया है, लिखिए लिखा हुआ है, ठीक है ना, जिलेंडिया है, जिलेंडिया है, जिलेंडिया है, और ये यहां से लेकर के ये पूरा का पूरा भाग आता है, और यही लगता है कि ये पूरी की पूरी ये प्लेट है, ये एक प्लेट है जिसे आप नया महाद्वीप कह सकते हैं, और ऑस्ट्रेलिया के जस्ट पूरब में है, न्यूजीलैंड देश को शामिल करते हुए इसको निकाला गया है और इसको सम, मतलब बनाया गया है और बताया गया है। स्थिति कुछ इसी प्रकार की है, आप देख लीजिए, मतलब ये थोड़ा सा झलकता है और इसका चित्र इस तरह से आता है। जिलेंडिया का नया जब जिलेंडिया आएगा तो इसी तरह का कुछ बनेगा। इसमें जो है हमने आपको बताया कि इसमें तीन द्वीप कम से कम आते हैं, जिसमें न्यू कैलेडोनिया सबसे प्रमुख है और सबसे बड़ा है, जिसमें आप न्यूजीलैंड कहते हैं और न्यू कैलेडोनिया कहते हैं, ठीक है। तो चलिए भाई, ये तो हम बाद में करेंगे, पहले हम आते हैं ऑस्ट्रेलिया में। अच्छा, ओशिनिया का मैप लगा नहीं है। अच्छा, एक काम करते हैं ना, हम लोग इसी में समझ लेते हैं, क्योंकि दूसरा कोई ब्लैंक मैप हमें लगता है इसमें लगा नहीं है जिसके आधार पर हम इसको <clears throat> समझा सकें। आपको इतना याद रखना है कि पांच पांच आइलैंड्स हमें दोनों में याद करने हैं, मतलब तीनों में याद करने हैं। पांच यहां पर याद करना है, पांच आइलैंड्स, ठीक है ना। अब इसको आप ट्रिक भी बना सकते हैं, ठीक है ना। अगर हम यहां पर नौरू लगा देते हैं तो हो गया। Mariana, Mariana islands, Palau islands, Nauru islands, Marshall islands और किरिबाती आइलैंड, ठीक ना। माइक्रोनेशिया में सबसे प्रमुख है पांच आइलैंड्स और पांच आपके सामने है। इसकी ट्रिक बना करके याद कर सकते हैं और ट्रिक बनाने का तरीका आप लोगों को पता है। उसके बाद में हम मेलानेशिया की बात करते हैं। मेलानेशिया में भी आपका अगर आप देखते हैं तो ये पापुआ न्यू गिनी वाला भाग है, न्यू गिनी इसको कहते हैं ना, पापुआ न्यू गिनी, तो पूरा वाला ये पूरा आइलैंड से इसको पापुआ न्यू गिनी कहते हैं, लेकिन जो ऑस्ट्रेलिया के पास में है उसको न्यू गिनी कहते हैं। तो न्यू गिनी जोड़ेंगे। उसके बाद में बिस्मार्क आइलैंड्स, ये वाला भाग है, बिस्मार्क आइलैंड्स जोड़ेंगे। फिर में ये वाले भाग हैं क्या, सोलोमन आइलैंड्स इसी में है, फिर उसी में ये वनुआतु है, ठीक है ना, ये वाला भाग ये वनुआतु का है, फिर इसी में फिजी है और इसी में न्यू कैली कैलिडोनिया है, ठीक है। तो यहां पर भी कुछ नहीं पढ़ने हैं, ठीक है ना। अब जैसे ये कोरोलिन्स अगर नहीं पढ़ना है तो मत पढ़िए, ये कभी पूछा नहीं गया है और मेरे हिसाब से हो सकता है पूछा ही ना जाए। ये पांच यहां पर याद कर लिया, पांच कौन कौन से हैं? Marshall Kiribati Nauru, Marshall Kiribati Nauru, Mariana और पलाऊ, है ना। मेरियाना पलाऊ इधर हो गए और इधर मार्शल किरिबाती और बीच में हो गया नौरू। नौरू भी कई बार पूछा गया है। उसी तरीके से आप मेलानेशिया में आएंगे तो मेले मेलानेशिया में एक तो आपको पता ही है न्यू जो है न्यू गिनी, ठीक है ना, आप ये देख लीजिए, क्लियर आपको दिख रहा है। एक New Guinea, Bismarck, Solomon, Vanuatu, Fiji और न्यू कैलिडोनिया। तो इसमें आपको छह याद करना है। आप हम पांच कह रहे थे, अब अगर इसको भी याद कर लें, क्योंकि ये तो याद करने की चीज ही नहीं है। पापुआ न्यू गिनी सबको याद है। अब पापुआ न्यू गिनी में बस न्यू गिनी वाला भाग अलग कर देना है, है ना, मतलब आपको समझ में आ जाए तब। अब इसको हम आपसे पूछे मेलानेशिया, मेलानेशिया के कौन कौन से पार्ट हैं, कौन कौन से आइलैंड से, प्रमुख आइलैंड्स आपको बताना है, तो आप मैं इधर खड़ा हो जाता हूं, है ना, तो आपको बताना है कि साहब एक बिस्मार्क आइलैंड्स है, एक न्यू गिनी आइलैंड्स है, ठीक है ना। अब अगर आप ऐसे याद कर लेते हैं, ठीक है ना, न्यू कैलिडोनिया फ्रांस के पास में, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है ना। इसमें अलग अलग देश हैं, अलग अलग जो है देशों के पास में है ये जो आइलैंड्स है, इनमें कब्जा है सबका। फिर वनुआतु सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है ना, ये वाला आइलैंड्स वनुआतु है, फिर ये फिजी है, फिर ये टोंगा नहीं है, देखिए फिजी टोंगा ये दोनों यहां से रेखा गुजरती है तो फिजी टोंगा दोनों को प्रभावित करती है, इन दोनों के लिए यहां से मोड़ दी गई है ऐसे, तो फिजी टोंगा, लेकिन फिजी टोंगा दोनों अलग अलग उसमें है, फिजी हो गया, न्यू कैलेडोनिया हो गया। फिर हम लोग आते हैं पोलिनेशिया में। पोलिनेशिया में सबसे ऊपर से हवाई द्वीप से शुरू करना है और दक्षिण में न्यूजीलैंड तक आना है, है ना। एक प्रमुख है न्यूजीलैंड और एक प्रमुख है हवाई आइलैंड्स, है ना, सबसे ज्यादा ज्वालामुखी यहाँ पे पड़ता है, पचासवां राज्य है अमेरिका का। तो यहां से लेकर के हम सीधे सीधे यहां आएंगे और इधर के नहीं पढ़ने, इधर सारे कट कर दीजिए। कभी आप इन पे अगर नजर डालें, दिमाग में आए तो भूल जाइएगा, याद ही ना करिए। जो याद करने वाली है वो चीजें हैं। एक तुवालू खूब पूछा जाता है, टोकेलाऊ अगर याद करना है तो टोकेलाऊ, नहीं तो मत याद करिए, आप समोआ याद कर लीजिए, उसके बाद में टोंगा याद कर लीजिए, उसके बाद में कॉर्मडेक याद कर लीजिए, ठीक है ना। न्यूजीलैंड आपको याद ही है, बस एक दो तीन चार पांच छह हो गया। होनोलुलु सबसे उत्तर में, वही है होनोलुलु, हवाई की राजधानी, ठीक है। चलिए ठीक है, अब हम लोग आते हैं अपने ऑस्ट्रेलिया पे, जिसको आपको पढ़ना है। सबसे मेन क्या है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको इस महाद्वीप से आते हैं, मतलब इस देश से पूछे जाते हैं, ठीक। तो इस देश को हम जरा देख लेते हैं कि इस देश की विशेषता क्या है। चलिए, ये आपको आपका महाद्वीप है, है ना। महाद्वीप क्या है, ये देश है, और इस देश को कहते हैं ऑस्ट्रेलिया, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया में आपसे पूछूं कितने प्रांतों में विभाजित है, तो आप कहेंगे साहब ये छह बड़े प्रांतों में विभाजित है। मतलब पूरे ऑस्ट्रेलिया को अगर हम देखते हैं तो छह भागों में करके देखते हैं। इसका विभाजन, जैसे कि हमने इसकी बाउंड्री पहले देखी है हर एक महाद्वीप की, हर एक देश की, वैसे हम यहां भी देख लेते हैं। इधर से पापुआ न्यू गिनी है, ठीक है ना, ये मतलब न्यू गिनी है, और न्यू गिनी में न्यू गिनी से ये इधर वाला भाग ये ऑस्ट्रेलिया का है ना, यहां से जैसे नहीं आम जैसे लटका हो यहां से और यहां से टूट गया हो, तो यहां पर टूटने का काम यहां पर एक जल संधि है वो करती है, जल संधि है वो करती है, और इस जल संधि के कारण ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड न्यू गिनी से अलग हो जाता है, पापुआ न्यू गिनी से। तो मुझे लगता है कि ये आप बता देंगे कि ये वाली जल संधि या वाटर बॉडी या वाटर स्टेट कौन सी है जो कि ऑस्ट्रेलिया को पापुआ न्यू गिनी से अलग करती है। कोई बताए जरा अगर जो है, ओके जल्दी बताइए। बहुत अच्छा, रामशंकर जी, विवेक जी, अनिल जी, छह प्रांत पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, अंशुल जी रह गए, कुछ और लिख रहे थे। टॉरस जल संधि है, ठीक है ना। तो इसे, इस जल संधि को क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं टॉरस। यहां से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाएंगे, इसे आप टॉरस जल संधि बोलते हैं ना, जल संधि ऊपर लिखा हुआ है। ये वाला भाग जिससे पापुआ न्यू गिनी से ऑस्ट्रेलिया अलग होता है तो इसे टॉरस कहते हैं। और देखिए ये वाला भाग है तस्मानिया, इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं तस्मानिया। अब ये जो तस्मानिया है ये भी ऑस्ट्रेलिया से अलग हो रहा है, ये वाली जल संधि पड़ती है। मैंने आपको जब क्लास को स्टार्ट किया था तभी मैंने बताया था कि इधर वाली जल संधि को किस नाम से जानते हैं, और इसके कंफ्यूजन के लिए मैं कुछ नाम लिख देता हूं। बासी जल संधि, बासपोरस जल संधि, ठीक है ना, और बास जल संधि, ठीक है ना, और हाँ चलो बस तीन है। अब इन तीन में आप बता दीजिए कि इधर जो जल संधि पड़ती है ये ये किस नाम से जानी जाती है, इन तीनों में कौन सा नाम एक होगा? नंबर सिर्फ आप लिख के भेज सकते हैं। बॉस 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 बॉस, अरे बाप रे, सारे लोगों को पता है बॉस जल संधि है ना। आ हा हा, सत्य सत्य क्या है, सत्याराम चौधरी, एक लोग तो मिल गए है ना, इन्होंने कहा है बासी है। सारे लोग कह रहे हैं बॉस है, लेकिन एक बॉस हमारे हैं वो कह रहे हैं बॉस नहीं बॉस ही है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, इसको कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। इसे आप कहते हैं बॉस जल संधि, ठीक है ना, क्या बोलते हैं, बास जल संधि। और जो बासी जल संधि है वो आ, जो है इसके ऊपर पड़ता है एक देश जिसे आप कहते हैं आ, जो है वो चीन से अलग होता है और जिसका नाम है चीन से अलग करती है। एक जो बासी जल संधि है वो किसको अलग करती है? चीन से। देश का नाम आप बताएंगे। न्यूजीलैंड के उत्तर और दक्षिण के बीच कुक जल संधि है। हाँ अभी खाना बनाने में आते हैं हम लोग।
Taiwan, very good. Mohit Tiwari, Ramshankar हाजिर जवाब, थैंक यू। ये है ताइवान, ताइवान के बीच में बासी है और ये है बास, बास है ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच में। तो आपको पता हो गया कि इधर न्यूजीलैंड, न्यू गिनी हो गया, इधर ऑस्ट्रेलिया होगा और इधर तस्मानिया हो गया। जरा हम लोग सागर की बात कर लेते हैं और जिस हम आज देश को पढ़ने जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया को, इसे हम प्यासी भूमि का देश कहते हैं। <clears throat> इसे क्या बोलते हैं? प्यासी भूमि का देश, ठीक है ना। ध्यान रखना यह है कि प्यासी भूमि का इसलिए कहते हैं और किस लिए कहते हैं, पहले तो मैं आपसे पूछूंगा। इसके बीचों बीच से आपकी जो रेखा है, विषुवत रेखा गुजरती है, तो जाहिर सी बात है वर्षा ज्यादा होती होगी, लेकिन फिर भी इसको प्यासी भूमि का देश क्यों कहते हैं? ठीक है, इसको हम कंगारुओं का देश भी कहते हैं। इसे हम मुलगा और ब्रूस और डाउन्स मैदानों वाला क्षेत्र कहते हैं। इसे हम एमू पक्षी वाला देश कहते हैं। इसे हम डेजर्ट, डेजर्ट एरिया वाला देश भी कहते हैं, जहां पर आपको पता है विक्टोरिया मरुस्थल यहां पाया जाता है, ठीक है ना। और भी कई इसकी विशेषताएं हैं और वो चीज हम लोग एक एक करके देखेंगे। कोई बताएगा कि डेजर्ट बहुत हैं इसीलिए प्यासी भूमि का देश कहते हैं, लेकिन हमने कहा यहां पर जीरो डिग्री ये निकलती है तो जाहिर बात है इस एरिया में तो सबसे ज्यादा वर्षा होनी होती होगी ना। लेकिन यहां पर यह पूरा का पूरा भाग, ये वाला डेजर्ट मरुस्थली और पठारी भाग है। अब देखिए इसको हम लोग थोड़ा सा बांट करके देखते हैं, इसको विभाजित करके देखते हैं। इसको हमने कहा कि इसको छह भागों में हम बांट करके देखते हैं, छह प्रांतों में बांट करके देखते हैं। तो छह प्रांत कौन कौन से हैं, सबसे पहले हम उसमें चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें एक तो है, ऐसे बता देते हैं अभी आगे आगे फिर आपको थोड़ा डिटेल करेंगे। एक है उत्तरी, एक है उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, ठीक ना, एक है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। तो इधर दक्षिण वाला भाग क्या होगा, दक्षिण वाला भाग किस नाम से जाना जाएगा? दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ठीक है ना, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया। लेकिन कभी कभी कर ये उत्तरी, उत्तर वाले भाग को उत्तरी ऑस्ट्रेलिया ना करके उत्तरी प्रदेश कह देते हैं। दोनों चीजों को याद रखना है। उत्तर प्रदेश अपना है ना, हम लोग उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में एक उत्तरी प्रदेश है। लेकिन अगर उत्तरी प्रदेश नहीं होता है तो इसको उत्तरी ऑस्ट्रेलिया भी आप कह सकते हैं। उसके बाद इस वाले भाग को सबसे ज्यादा उपजाऊ, सबसे ज्यादा नदियों वाला, सबसे ज्यादा सिंचित क्षेत्र ये वाला है ना, बड़े-बड़े शहर और राजधानी आपकी इसी एरिया में पाई जाती हैं। इसको तीन भागों में बांटा गया है, एक कुछ इस तरह से आप इसको बना लीजिए, ठीक है ना। इस वाले भाग को हम, हमने कहा कि भाई ऑस्ट्रेलिया में कुछ इस तरह से ये उत्तरी ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये वाला पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया हो गया, तो तीन तो क्लियर हो गया है ना। उत्तर में उत्तरी ऑस्ट्रेलिया या उत्तरी प्रदेश हो गया, दक्षिण में दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया हो गया और पश्चिम में पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया हो गया। और ये पूरे के पूरे भाग का दो बटे तीन डेजर्ट है, ठीक ना, पठारी और डेजर्ट वाला भाग है, तो ये आपको ध्यान रखना है। बाकी इधर वाला पूरा का पूरा उपजाऊ भाग है। इसको तीन भागों में बांटते हैं, इसके तीन नाम हैं और मुझे लगता है कि किसी ने दाग दिया अपना आंसर, क्या बात है, मतलब लिख देते हो तो मजा आ जाती है, अरे यार क्या आपने बता दिया ना। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, ग्रेट सैंडी मरुस्थल, अरे बाप रे एक कदम आगे चलते हो यार, थोड़ा सा पीछे हो जाओ यार, हमको भी बता लेने दो ना, और आपके भाई भाई इनको सब याद हो जाना ना, आपके कॉम्पिटिटर हैं। तो इसको हम बोलते हैं क्वींसलैंड। <laughs> इसको क्या बोलते हैं? क्वींसलैंड बोलते हैं। क्वींसलैंड क्या क्वीन है, मतलब क्वीन से याद कर लीजिएगा, ये क्वींसलैंड है, ठीक है ना। उसके बाद आएंगे तो न्यू साउथ वेल्स आएगा, ये वाला भाग है न्यू साउथ वेल्स, है ना। अब देखिए यहां पर न्यू साउथ वेल्स है, अगर मैं आपसे पूछूं वेल्स, वेल्स कहां है, तो आप बताएंगे वहां है ना, कहीं है, कहां है वेल्स? वेल्स आइलैंड्स या वेल्स भाग कहां का है? विक्टोरिया, बहुत अच्छा। न्यू साउथ वेल्स यूरोप का है, यूके का है, ठीक है ना, यूरोप में है वेल्स। और यहां क्या है? New South Wales. अब यहां पर देखेंगे न्यू इंग्लैंड भी पड़ता है, यहीं पर न्यू इंग्लैंड भी पड़ेगा, ठीक है ना, न्यू इंग्लैंड। और यहीं पर आप बताऊं मैं, अच्छा एक द्वीप मेरे से भूल गया था, प्रशांत महासागर में ओशिनिया में ही एक थोड़ा सा ऊपर है, ठीक है ना, इसको हम कहते हैं उत्तर, सबसे उत्तरतम राजधानी आपने बताया किसकी है? आइसलैंड की है ना। आइसलैंड की राजधानी क्या है? सबसे उत्तर में है। सबसे यहां से क्वेश्चन आया था, चिंता ना करिए, क्वेश्चन फिर आएगा तो गलत नहीं होगा, ठीक है ना। ये हमारा चैलेंज है कि एक बार आप, अगर आपको लगता है कंफ्यूजन हो तो एक बार वीडियो फिर से देख लीजिएगा, लेकिन अगर क्वेश्चन आएगा तो गलत नहीं होगा, इसलिए तीन दिन क्लास चलेगी। <laughs> न्यूजीलैंड, न्यू ब्रिटेन द्वीप मेलानेशिया में है, बिल्कुल न्यू ब्रिटेन, और एक यहां पर न्यू आइलैंड, न्यू आइसलैंड भी है, ठीक है ना, न्यू आइसलैंड भी है, न्यू आइसलैंड भी है, और वो भी यहीं पाया जाता है, ठीक है ना। तो इसे आपको ध्यान रखना है। और यहां पर कुछ पत्थर, मतलब कुछ जो है पर्वत पहाड़ पाए जाते हैं, उनकी हम लोग चर्चा करेंगे। तो देखिए अभी मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा और अभी याद कर लीजिए। अगर ट्रिक की बात कर रहे हैं बिना देखिए, अगर आपके पास में फैक्ट बहुत हो रहे हैं तो जाहिर बात है ट्रिक अगर लगा लेंगे तो बहुत अच्छी बात रहेगी। इसमें से बहुत बंदरगाह शहर पूछे जाते हैं, ठीक है ना। बंदरगाह शहर कौन कौन से हैं? कभी कभी पश्चिम से पूर्व से पश्चिम पूछा जाता है कि पश्चिम में जरा इनको शहरों को क्रमबद्ध करिए। मैंने एक आपको ट्रिक पहले भी बताई थी, फिर बता दे रहा हूं, अभी आप याद कर लीजिएगा। बीएससी, एमए, पीएचडी, है ना, इतना तो याद ही हो जाएगा कि नहीं होता जाएगा। बीएससी आपने किया, फिर एमए कर लिया, है ना, थोड़ा सा कमजोर थे, एमएससी नहीं कर पाए, एमए कर लिया, और एमए से फिर आपने पीएचडी कर लिया। न्यू आइसलैंड, न्यू आइसलैंड बहुत अच्छा, ध्रुव शर्मा जी बिल्कुल सही है। बीएससी एमए पीएचडी, अगर आपने ट्रिक याद कर ली तो एक क्वेश्चन हो सकता है यहीं से मिल जाए आपको। बीएससी एमए पीएचडी क्या होता है अभी हम लोग चर्चा करते हैं। तो ये क्वींसलैंड हो गया, ये न्यू साउथ वेल्स हो गया, और ये विक्टोरिया प्रांत हो गया। क्या नाम है इसका? विक्टोरिया प्रांत, ठीक है ना। तो आपका पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया छह भागों में बटा हुआ है। छह भागों में पहले आप इसी को ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहीं पर आप देखिए ग्रेट डिवाइडिंग जो है, great Australian bight, great dividing range, ठीक ना, कुछ यहीं पर, और एक प्रवाल भित्ति, सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति यहीं पाई जाती है, ठीक ना, और यहां पर सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला पाई जाती है। तो यहीं पर सबसे बड़ी बड़ी नदियां हैं, यहीं पर सबसे बड़ी झील है, और यहीं पर इसकी राजधानी है। तो आपको पता है जहां पर राजधानी देश की होगी वो उपजाऊ क्षेत्र होगा, सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला होगा, क्योंकि वहां पर उपजाऊ है, सबसे ज्यादा संसाधन है, सबसे ज्यादा जनसंख्या रहेगी। ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, तो यहां पर great barrier reef, great dividing में सारी चीजें यहां मिलती हैं, और इसीलिए इन प्रांतों को आपको याद करना, याद रखना बहुत जरूरी है। मैं फिर मिटा दे रहा हूं, एक बार फिर रिवीजन कर लीजिएगा, और एक बार यह भी ध्यान रखिएगा कि इस पूरे के पूरे ऑस्ट्रेलिया को जो आपका, जो आपके कुछ सागर हैं वो घेरे हुए हैं। अब सागर कौन कौन से हैं, थोड़ी सी जानकारी इस पे भी हो जाए। तो सबसे पहले अगर आप बात करते हैं तो उत्तर में आता है अराफुरा सागर। क्या नाम है? अच्छा, अंशुल भैया ने लिख दिया, Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Adelaide, B S C. अरे बाप रे, बहुत सही। अब लिख दिया है तो भाई चलो जरा देख लेते हैं। हम एक मैप आपको दूसरा दिखाना चाहेंगे कि अगर उसमें है तो थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए हम ये मैप लेके आ गए और हमने आपको एक ट्रिक बताई। ट्रिक में लिखा हुआ है बीएससी, बीएससी, एमए, पीएचडी, ठीक है ना। अब जरा इसको ध्यान रखिएगा क्या है ये। हमने ये मैप निकाल दिया, जो भी हमने बताया उसको हम यहां पर भी आपको बता रहे हैं। देखिए नॉर्थ टेरिटोरी, टेरिटरी है, ठीक है ना। अब इसको उत्तरी प्रदेश कहते हैं। अब कभी आपको जो है अगर ये ऐसे लिख के आ जाए तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। साउथ ऑस्ट्रेलिया हो गया, वेस्ट ऑस्ट्रेलिया हो गया, क्वींसलैंड हो गया, न्यू साउथ वेल्स हो गया, विक्टोरिया हो गया। इनके किनारे किनारे पर शहर हैं और किस प्रांत में है यह भी ध्यान रखना है कि अगर विक्टोरिया है तो विक्टोरिया का प्रमुख शहर क्या होगा। तो यहां पर बी है तो यह हो गया ब्रिस्बेन, ठीक है ना। क्या है? ब्रिस्बेन। तो बी से क्या हो गया? ब्रिस्बेन हो गया।
नंबर एक बी से ब्रिस्बेन हो गया। उसके बाद में एक ये बंदरगाह है जिसे आप कहते हैं सिडनी, क्या बोलते हैं? सिडनी हो गया। उसके बाद देखिए कैनबरा ये बंदरगाह नहीं है लेकिन ये राजधानी है, और ये इन तीन के बाद में अगर उत्तर से दक्षिण में क्रमबद्ध करेंगे तो तीसरा नंबर इसका आता है जिसे आप कहते हैं क्या? कैनबरा। कैनबरा राजधानी है कि नहीं? कैनबरा। तो ये कैनबरा, इसको बस अलग से रखना है याद, बाकी सारे हो जाएंगे आपको क्लियर। तो ये कैनबरा हो गया। उसके बाद में एमए, अब एमए से हो गया देखिए मेलबोर्न, ये विक्टोरिया प्रांत है ना, विक्टोरिया का सबसे तटीय शहर ये है जिसे आप कहते हैं मेलबोर्न, ठीक है ना। उसके बाद में ए से हो गया एडिलेड, ये यहां पर आता है एडिलेड, ये वाला भाग है एडिलेड का, ठीक है ना। तो ये एक शहर हो गया एडिलेड। उसके बाद फिर आता है पी मतलब पर्थ। अब पर्थ के लिए आप यहां आ जाइए, ठीक है ना, ये पर्थ हो गया। आप क्रम से ऐसे आगे बढ़ते चले जाएंगे, पर्थ हो गया। उसके बाद में फिर आता है एच। एच के लिए एक द्वीप, एक प्रायद्वीप याद रखिएगा, ये वाला जो प्रायद्वीपीय भाग है ना, आप इसको देखेंगे मैप में तो इसको हार्टोग द्वीप लिखा होगा, हार्टोग प्रायद्वीप, हार्टोग प्रायद्वीप लिखा होगा, ठीक है ना। और कहीं पर भी आपको ये शहर के रूप में नहीं दिखता है, लेकिन ये इसको हम हार्टोग द्वीप के प्रायद्वीप के रूप में जरूर देखते हैं। तो आपने इसको देख लिया, ये हो गया हार्टोग मतलब एच हो गया। अब बस क्या है, डार्विन में पहुंच जाइए, सॉरी डर्बी यहां पर है और एक डार्विन यहां पर है, तो यहां पर आपका डी मिल जाएगा। तो आप इस तरह से अगर याद करेंगे तो ब्रिस्बेन याद हो गया आपको, ठीक है ना, सिडनी याद हो गया आपको, कैनबरा याद हो गया ना, Brisbane, Sydney, Canberra. Brisbane Queensland के साथ में, क्वींसलैंड का जो बंदरगाह शहर है। उसके बाद में न्यू साउथ वेल्स का सिडनी आ गया, ठीक है ना, सिडनी। उसके बाद फिर आएगा कैनबरा जो राजधानी है, तीसरे नंबर पर आएगा, बच्चा हो गया ना, बीएससी के बाद में बच्चा हो जाता है छोटा सा। उसके बाद में एम से हो गया मेलबोर्न, ये यहाँ पर है, बहुत ज्यादा किचकिच हो गया ना मेलबोर्न, आप याद रखिएगा, ये वाला भाग है। और ये जो खाड़ी है इसके पास पड़ती है, अभी ये सारी खाड़ियां बताते हैं, एक खाड़ी ये है और इसके ये तट पर एक पड़ता है जिसे आप कहते हैं एडिलेड, ठीक ना, एडिलेड। फिर हो गया पर्थ, फिर हो गया हार्टोग, फिर हो गया डार्विन। हाँ, डार्विन को प्रवेश द्वार कहते हैं, ध्यान रखना, मतलब ये डार्विन को यहाँ का प्रवेश द्वार कहते हैं, मतलब जो भी इधर से आता है तो यहीं से इसको माना जाता है कि यहां से एंट्री करता है। इस वाले भाग को, ये वाला पूरा का पूरा भाग क्या है, ये मरुस्थली है। कई यहाँ बड़े बड़े मरुस्थल पाए जाते हैं, बहुत बड़ी बड़ी खाने पाई जाती हैं, हीरे की, सोने की ना, वो अभी हम लोग निकालते हैं एक एक करके। तो चलिए, मुझे लगता है कि ये चार चीजें आपको याद हो गई होंगी, ये चीजें याद हो गई हैं कि नहीं, ठीक है ना। अब ये एकदम मैप ब्लैंक आपके सामने है, अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बता लेंगे अब कि अभी इसमें कुछ डाउट है।
बताइए भाई, अभी जो चीजें हमने जितनी व्याख्यान करी वो आप बता लेंगे कि अभी इसमें कुछ डाउट है? अगर मैं आपसे पूछूं, अब मैं आपसे पूछता जा रहा हूं, आप बताते जाइए और अपना मैप मत देखिए जो भरे हैं आप। चलिए बताइए जरा, ये वाला जो द्वीप है बड़ा सा, इसको किस नाम से जानते हैं? नंबर एक लिख के बताइए सर। हाँ वाला हंसने वाला नहीं है क्या? होबार्ट बता लेंगे। तस्मानिया है, बहुत अच्छा। तस्मानिया के बाद में अब यहां तो कुछ दिख ही नहीं रहा, हम किसको टिक करें? तस्मानिया, बहुत अच्छी बात है। अच्छा चलो तस्मानिया है तो आप नंबर इनका क्रम से बता दीजिए, इनका क्रम से छह प्रांतों के नाम बता दीजिए, ईमानदारी से बताइएगा, लिख के बताइए। तस्मानिया, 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 रिया, त्रिशिला, शालिनी, राकेश, अनिल, दीपू, दीपक, ये छह प्रांत को ऑस्ट्रेलिया के आपको लिख के बताना है। याद हो गया हो तो, नहीं याद हो गया हो तो आपको लिख के बताना है और फिर हम इसके आगे चलेंगे। चलिए भाई, सारे सारे देश ये एक दो तीन चार पांच छह सारे बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं। अगर याद हो गया हो तो नाम आपको लिख के बताना है, है ना। दो मिनट थोड़ा सा पानी वानी पी लेने दिया करो ना यार, लगे पड़े हो लगे पड़े हो, करी तो रहे, पढ़ाई तो रहे। क्वींसलैंड देखो अंशुल भैया का फोन आ, आ गया, मतलब पहले ही वो बता दिए। Queensland, New South Wales, Victoria, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया, उत्तर प्रदेश और पश्चिमी प्रदेश। बहुत अच्छा। अब देखो भावना वर्मा दीदी आ गई, उनका भी सही है। किरण यादव आ गए, इनका भी सही। लाली सही, शालिनी मिश्रा सही, त्रिश, त्रिशिका वर्मा सही और Manoj Kumar Queensland, New South Wales, Victoria, दक्षिण, बहुत अच्छा। संदीप यादव जी बिल्कुल सही, रामशंकर जी देर हो गई, अनिल कुमार जी देर हो गई, इतना देर करके आंसर लिखते हो ना। चलिए, लेकिन फिर भी आप सारे लोगों ने बहुत सही बताया, मतलब याद हो गया ना। न्यू साउथ वेल्स, विक्टोरिया, और तीन ही सबसे ज्यादा याद करने वाले हैं ये वाले, क्वींसलैंड, न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया। बस इनको याद रखिएगा, इनका क्रम पूछा जाएगा, ये नाम पूछे जाएंगे तो आपको बताना। अभी विक्टोरिया नाम से कई चीजें भी यहां पर आपको पढ़ेंगे। विक्टोरिया नाम से पर्वत भी पढ़ेंगे, विक्टोरिया नाम से आप प्रांत भी पढ़ेंगे, विक्टोरिया नाम से शहर भी पढ़ेंगे ना। और विक्टोरिया झील पहले पढ़ चुके हैं, विक्टोरिया नाम से पहले भी एक आइलैंड पढ़ चुके हैं। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि ये पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया कुछ सागरों से घिरा हुआ है। तो हम लोग सागरों की बात कर लेते हैं थोड़ा सा ना, क्योंकि अभी बस पांच मिनट टाइम है आपके पास में, तो हम लोग कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि एक सागर है यहां पर उत्तर में, और इसमें तो है नहीं, इस मैप में हम नहीं दिखा पाएंगे, हम एक दूसरा मैप निकालते हैं तो वहां चलते हैं, वहां पर आपको दिखाते हैं कि ये पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया घिरा कैसे। अगर आप इसमें लिख सकते हैं तो यहां पर आपको अच्छे से आ, मिल जाएगा ये, ठीक है ना। ये मैप है, इसमें जो ये ऑस्ट्रेलिया है, ये ऑस्ट्रेलिया के पूरब में, पश्चिम में, उत्तर में, दक्षिण में कौन कौन से सागर हैं, इनको जरा ध्यान रखिए। पहली बात तो महासागर की बात करते हैं, ये पूरा का पूरा प्रशांत महासागर है।
हमने आपको बताया था कि जो महासागर होता है वो महा होता है, मतलब महान मतलब बहुत बड़ा होता है, ठीक है ना। लेकिन जो सागर होता है थोड़ा छोटा हो। इधर वाले को हम हिंद महासागर कहते हैं, मतलब नीचे वाला इधर वाला भाग ये पूरा का पूरा हिंद महासागर है। इसको हम दक्षिणी महासागर कहते हैं। तो अगर हम इसको देखते हैं तो पूरब में प्रशांत महासागर, पश्चिम में हिंद महासागर, इससे ये पूरा का पूरा छुपा हुआ है, मतलब पूरा का पूरा घिरा हुआ है। जाम्बेजी नदी पर पढ़ चुके हैं। अच्छा, विक्टोरिया जलप्रपात, जाम्बेजी नदी, वाओ। न्यू आइसलैंड कहां पर है सर, फिर से बता दीजिए, अभी आने दीजिए। क्वींसलैंड सारे लोगों को सही है, ठीक है ना। तो हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले देखिए मनोज कुमार जी ने लिख दिया सर अराफुरा सागर। तो सबसे पहले हम चलते हैं, ये वाला जो भाग है इसके नीचे ये वाला जो भाग है इसे हम कहते हैं अराफुरा सागर। ये वाला जो जल का भाग है इसे हम अराफुरा सागर कहते हैं। आप सोचेंगे सर ये क्या है फिर, तो ये है खाड़ी, है ना। जब आपको बताया कि तीन ओर से स्थल खंड से जल का भाग घिरा हो तो उसे कहते हैं खाड़ी, और इसको कहते हैं कॉर्पेंट्रिया की खाड़ी। क्या बोलते हैं इसको? कॉर्पेंट्रिया, कॉर्पेंट्रिया की खाड़ी, ठीक है ना। ये वाला भाग, ये कॉर्पेंट्रिया की खाड़ी हो गई, ये अराफुरा सागर हो गया। उसके बाद में देखिए यहां पर ये वाला देश पड़ता है जिसे आप कहते हैं तिमोर। इसके दक्षिण वाला भाग इसको कहते हैं तिमोर सागर। कौन सा हो गया? तिमोर सागर। ये वाला कौन सा हो गया? अराफुरा सागर। तो अराफुरा सागर हो गया, तिमोर सागर हो गया। थोड़ा सा और इधर आएंगे, ये जो पूरा का पूरा न्यूगिनी वाला पार्ट है उसके दक्षिण में कारपेंट्रिया की खाड़ी ना। अरे भैया की बात सब पता। अच्छा यार देखो, थोड़ा सा खाने पीने का लालच दिए रहा करो, मतलब हमारा मन बहुत खाने वाने करता है, ठीक है। तो आप जो जो लोग अकेले रहते हैं ना कमरे में और बना करके खाते हैं और खिलाते हैं, उनसे खाएंगे। ये वाला एक सागर पड़ता है इधर, इधर। इस सागर का भी एक बहुत अच्छा नाम है और कई बार यह भी पूछा गया है, तो कोई बताएगा इसे। यहां पर कोरल रीफ है ना, ये वाली सबसे बड़ी कोरल रीफ मतलब चट्टान, मूंगे की चट्टान, इसी के नाम से इसे कहते हैं कोरल सागर। अरे बाप रे, इतना देखो इजी है ना, कोरल सागर। क्या बोलते हैं? कोरल सागर बोलते हैं। चलिए अराफुरा सागर हो गया, कोरल सागर हो गया। उसके बाद में एक सागर और है जिसे आप कहते हैं, क्या कहते हैं?
कोरल सागर हो गया, उसके उत्तर में एक सागर पड़ता है बिस्मार्क सागर, लेकिन पूछा कम जाता है और वो यहां पर आपके थोड़ा सा है ऑस्ट्रेलिया में, लेकिन उत्तर में पड़ता है, इस वाले द्वीप के उत्तर में पड़ता है बिस्मार्क सागर, जहां पर आपने देखा इसके उत्तर में एक बिस्मार्क द्वीप है, बिस्मार्क, तो उसी के आसपास वाले को हम कहते हैं बिस्मार्क सागर। तो आप सोचते होंगे कि सर ये क्या है, इसे कहते हैं बृहद ऑस्ट्रेलियन खाड़ी, ठीक ना, बृहद ऑस्ट्रेलियन खाड़ी। अब अगर ये बृहद ऑस्ट्रेलियन खाड़ी, तो आप कहेंगे सर ये क्या है, ये वाला भाग है ना, एक ये खाड़ी है, एक ये खाड़ी है, एक ये खाड़ी है, है ना, एक ये पूरी बड़ी सी खाड़ी, तो ये वाली बृहद ऑस्ट्रेलियन खाड़ी है। विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी यही है, ठीक है ना, ये बृहद ऑस्ट्रेलियन खाड़ी, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट कहते हैं ना, क्योंकि खाड़ी तीन प्रकार की होती है अंग्रेजी में, हिंदी में सब खाड़ी है, लेकिन अगर अंग्रेजी की बात करते हैं तो गल्फ कहते हैं छोटा मुहाना होता है, थोड़ा सा बड़ा मुहाना होता है को उसको बे कहते हैं, बे, है ना, थोड़ा और बड़ा मुहाना होता है तो उसको कहते हैं बाइट, तो इसको कहते हैं गेट ऑस्ट्रेलियन बाइट, ठीक है। तो गेट ऑस्ट्रेलियन बाइट हो गया, कारपेंट्रिया की खाड़ी हो गई, और एक खाड़ी है जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी। कोई बताएगा जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी कहां पर है? मुझे लगता है कि मैं ही बता दूं, इसे आप कहते हैं जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी, ठीक ना, जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी ये वाली हो गई, ये कारपेंट्रिया की खाड़ी, ये बृहद ऑस्ट्रेलियन खाड़ी। एक खाड़ी ये यहां दिखती है जहां पर ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी आकर के गिरती है। देखिए एक चीज और बता दूं अभी, क्योंकि नदी आपको अलग से पढ़नी है, यहां पर इसको कहते हैं डार्लिंग नदी, ठीक ना। एक नदी कुछ इस तरह से आती है, इसको कहते हैं मर्रे नदी। मर्रे नदी की एक सहायक नदी है जिसको आप कहते हैं मुर्म ब्रिज, क्या बोलते हैं? आहा, स्पेंसर की खाड़ी भी है, स्पेंसर और इनकाउंटर की खाड़ी। तो स्पेंसर की खाड़ी हम लोग यहां मानते हैं, यह है स्पेंसर की खाड़ी, स्पेंसर की खाड़ी, ठीक है ना, स्पेंसर की खाड़ी, जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी, और एक है इनकाउंटर की खाड़ी। तो इनकाउंटर की खाड़ी देख लेते हैं भाई कहां होगी, स्पेंसर की खाड़ी, इनकाउंटर, स्पेंसर की खाड़ी, वेरी गुड। एक खाड़ी पड़ती है जिसे आप कहते हैं स्पेंसर की खाड़ी, और एक खाड़ी पड़ती है सार्क की खाड़ी। ये अभी क्वेश्चन पूछा गया था, सार्क इनकाउंटर, बहुत अच्छा। इनकाउंटर की खाड़ी कोई बताएगा? मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूं, जरा बताइए इनकाउंटर की खाड़ी कहां पड़ती है?
एक नंबर यहां पर है, एक नंबर यहां पर है, ठीक है, एक नंबर यहां पर है। तो ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, और आपको है इनकाउंटर की खाड़ी। आ, सर बहुत इनकाउंटर होता है सर, बल बहुत अच्छा। इनकाउंटर की खाड़ी स्पेंसर के बगल में है, स्पेंसर के बगल में है। अच्छा ये वाला स्पेंसर है, मतलब ये वाला स्पेंसर है, ये वाला, और आपके कहने का मतलब ये वाली खाड़ी है ना, मैप देख लो, स्पेंसर यही है स्पेंसर की खाड़ी, ठीक है ना। तो अब देखिए ये वाली, सॉरी जो है इनकाउंटर की खाड़ी, ये वाली स्पेंसर की खाड़ी में एक नदी आकर गिरती है जिसे आप कहते हैं डार्लिंग और मरे, और मरे की एक सहायक नदी है जिसके किनारे कैनबरा स्थित है। कई बार पूछा गया है उस नदी का नाम, कैनबरा जो राजधानी है वो किस नदी के किनारे स्थित है। अरे बड़ा कठिन क्वेश्चन, अभी बताया नहीं, पूछना शुरू कर दिए। कोई बताए भैया, ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है कैनबरा वो किस नदी के किनारे स्थित है? हम आंसर आपसे चाहेंगे। मालो गालो नदी, ओहो मालो गालो याद है किरण यादव को। इनकाउंटर किसका होगा आज? अरे नहीं भैया चिंता ना करो, बुलडोजर चल जाएगा, ठीक है ना, बुलडोजर मत चलवाओ, ठीक है। इनकाउंटर किसी का कुछ नहीं होगा, पढ़ाई करो, होगा RO exam का इनकाउंटर हम लोग करेंगे, ठीक है ना। तो आलो मालो मालो गालो नदी है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसको कहते हैं मालो गालो नदी। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा वो किस नदी के किनारे है, तो बहुत से लोगों ने उसमें मर्रे किया था, मर्रे नदी है, लेकिन मर्रे में नहीं है, इसकी एक सहायक नदी छोटी सी है जिसे आप कहते हैं मालो गालो, है ना, मालो गालो, गालो भैया जितना गाना है, तो ये कैनबरा की राजधानी इसी किनारे, ठीक है ना। और मर्रे जो है ये डार्लिंग नदी में आकर के मिल जाती है और फिर सीधे आकर के स्पेंसर की खाड़ी में गिर जाती है। हम लोग इसको डिटेल में चर्चा करेंगे कल भी, तो अभी ये एक दिन या दो दिन चलेगा, सारा का सारा आपका मैपिंग हो जाएगा खत्म। सिर्फ एक या दो क्लास और चलेगी, उसके बाद में आपकी प्रॉपर geography indian geography से होगा स्टार्ट। तो आज की क्लास कैसी लगी जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।